हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical vats. तो दोस्तों आज फाइनली इंडिया में Moto G fifty one five G phone को लॉन्च कर दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले मैं इस फोन का प्राइस के बारे में बात कर लेता हूं। तो Moto G fifty one five G phone का प्राइस रखा गया है इंडिया में पंद्रह हज़ार रुपये। ये फोन चार जी बी चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ आता है। लेकिन दोस्तों साढ़े पंद्रह हज़ार से स्टार्टिंग प्राइस होता है Realme eight five G phone का। तो दोनों ही फोन में से आप लोगों को यहाँ पे कौन सा फोन को खरीदना चाहिए, Moto G fifty one five G phone को खरीदना चाहिए या फिर Realme eight five G phone को खरीदना चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं दोनों ही फोन के बीच में स्पेक्स के अनुसार कंपैरिजन करने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये जानकारी चाहिए कि आप लोगों को दोनों ही फोन में से कौन सा फोन को खरीदना चाहिए, Moto G fifty one five G phone को खरीदना चाहिए या फिर Realme eight five G phone को खरीदना चाहिए, तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं बिल्ड और डिजाइन के बारे में बात कर लेता हूं। डिजाइन के बारे में आप लोग ही नीचे कमेंट करके मुझे ये बताओ कि आप लोगों को डिजाइन बेटर किसका लगा, मोटो जी फिफ्टी वन का डिजाइन बेटर लगा या फिर Realme eight five G का डिजाइन बेटर लगा। वहीं दोस्तों मैं वेट के बारे में बात करूं तो Moto G fifty one five G का वेट निकल के आता है दो सौ आठ ग्राम, लेकिन दोस्तों Realme eight five G का वेट निकल के आता है एक सौ पचासी ग्राम। तो आप लोगों को एक हल्का फोन चाहिए, मतलब कि स्लिम फोन चाहिए, तो आप लोग Realme eight five G phone के साथ जा सकते हैं। वहीं दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूं डिस्प्ले की। तो Moto G fifty one five G में हम लोगों को देखने को मिलता है सिक्स पॉइंट एट इंच का full H D plus one twenty hertz I P S L C D वाला डिस्प्ले, और इस फोन में हम लोगों को शायद फोर हंड्रेड नीट्स या उससे भी कम का ब्राइटनेस देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों मैं Realme eight five G phone का डिस्प्ले के बारे में बात करूं तो इसमें हम लोगों को मिलता है 6.5 इंच का full H D plus ninety hertz I P S L C D वाला डिस्प्ले, और दोस्तों इसमें हम लोगों को 600 नीट्स का ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाता है Realme eight five G phone में। तो देखिए 120 हर्ट्ज के साथ आता है Moto G fifty one five G phone. तो दोस्तों मोटो जी फिफ्टी वन में आप लोगों को बेनिफिट मिल जाता है क्योंकि इसमें 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों 600 नीट्स ब्राइटनेस के साथ आता है Realme eight five G phone. तो आप लोगों को क्या चाहिए ये आप लोग डिसाइड कर लेना, क्योंकि धूप वगैरह में आप लोग लेके जाओगे मोटो जी फिफ्टी वन को तो यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन 120 हर्ट्ज के साथ आता है मोटो जी फिफ्टी वन, तो यहाँ पे आप लोगों को ये बेनिफिट मिल जाता है। वहीं दोस्तों मैं बात करूं सेल्फी कैमरा के बारे में तो 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है Moto G fifty one five G phone में, लेकिन 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ आता है Realme eight five G, और इसमें हम लोगों को सैमसंग का सेंसर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा बेनिफिट चला जाता है Realme eight five G phone में, और दोनों ही फोन में हम लोगों को पंच होल का डिजाइन देखने को मिल जाता है। वहीं दोस्तों मैं कैमरा के बारे में बात करूं, मतलब सॉरी रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो दोनों ही phone triple rear camera setup के साथ आता है। जी फिफ्टी वन फाइव जी में हम लोगों को पहला कैमरा मिलता है 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, दूसरा कैमरा मिलता है 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, और जो तीसरा कैमरा मिलता है वही 2 मेगापिक्सल का, और सैमसंग का सेंसर मिलता है हम लोगों को Moto G fifty one five G phone में।
लेकिन दोस्तों वहीं मैं Realme 8 5G का रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो इसमें जो पहला कैमरा मिलता है 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और जो दूसरा और जो तीसरा कैमरा मिलता है कोई काम का नहीं, वही दो दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और डेप्थ सेंसर। इसमें भी हम लोगों को सैमसंग का सेंसर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे लगभग सिमिलर ही कैमरा देखने को मिलता है दोनों ही फोन में, लेकिन आप लोगों को 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा देखने को नहीं मिलता है Realme 8 5G में। तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा बेनिफिट मिलता है Moto G51 में। अगर आप लोगों को एक वाइड एंगल कैमरा चाहिए तो आप लोग डेफिनेटली Moto G51 5G को बाय कर सकते हो। वहीं दोस्तों मैं प्रोसेसर के बारे में बात करूं तो Realme 8 5G phone में हम लोगों को मिलता है MediaTek Dimensity 700 वाला प्रोसेसर, लेकिन Snapdragon 480 plus processor के साथ आता है Moto G51 5G। लेकिन दोस्तों आप लोगों को Moto G51 5G में एक दो नहीं बल्कि 12 5G band का सपोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन Realme 8 5G में आप लोगों को एक या दो ही 5G band का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो इस मामले में आप लोगों को बेनिफिट मिलता है Moto G51 5G में। तो दोस्तों आप लोगों को दोनों ही फोन में लगभग सिमिलर ही परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है, क्योंकि दोनों ही का जो अंतुतु स्कोर निकल के आता है अप्रॉक्स 3,30,000 के करीब। तो दोस्तों आप लोग दोनों ही फोन में से कोई भी फोन को खरीद सकते हो, लेकिन आप लोगों को ये बात जरूर ध्यान में रखना है, आप लोगों को 12 5G band का सपोर्ट मिलता है Moto G51 में। आप लोगों को गेमिंग परफॉर्मेंस वगैरह जो है लगभग दोनों ही फोन में सिमिलर ही देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूं बैटरी की। तो दोनों ही फोन 5000 mAh बैटरी के साथ आता है और 20 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आता है Moto G51। लेकिन दोस्तों हम लोगों को 18 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है Realme 8 5G phone में। तो यहाँ पे हम लोगों को कोई भी ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलता है। वहीं मैं फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में बात करूँ या फिर फेस अनलॉक सिस्टम के बारे में बात करूँ तो दोनों ही फोन में आप लोगों को देखने को मिलता है, लेकिन आप लोगों को साइड में ही फिंगरप्रिंट का सपोर्ट मिलता है दोनों ही फोन में। दोनों ही फोन एंड्रॉइड 11 के साथ आता है और UFS 2.1 का स्टोरेज हम लोगों को देखने को मिलता है Realme 8 5G में। लेकिन दोस्तों UMPC वाला हम लोगों को स्टोरेज टाइप का सपोर्ट मिलता है Moto G51 5G में। तो यहाँ पे आप लोगों को बेटर स्टोरेज टाइप्स का सपोर्ट मिलता है Realme 8 5G phone में। यहाँ पे दोस्तों मैं प्राइस के बारे में बात करूँ तो आप लोगों को 500 का ही प्राइस का फर्क देखने को मिलने वाला है Realme 8 5G में और Moto G51 5G में। तो अब मैं आप लोगों को लास्ट में अपना ओपिनियन दे देता हूं कि मेरे विचार से आप लोगों को यहाँ पे कौन सा फोन को खरीदना चाहिए, Moto G51 5G को खरीदना चाहिए या फिर Realme 8 5G phone को खरीदना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे ये बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को एक फ्यूचर प्रूफ 5G phone चाहिए तो आप लोग Moto G51 5G के साथ यहाँ पे डेफिनेटली जा सकते हैं और इसमें हम लोगों को 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है। और दोस्तों आप लोगों को एक और बात नहीं भूलना है, क्योंकि 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा मिलता है। G51 5G में हम लोगों को कोई भी वाइड एंगल का कैमरा का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है Realme 8 5G phone में। और स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है Moto G51 5G, मतलब कि इस फोन में हम लोगों को कोई भी ऐड वगैरह का झंझट देखने को नहीं मिलने वाला है, कोई भी फालतू ऐप वगैरह का सपोर्ट हम लोगों को नहीं मिलने वाला है Moto G51 5G में। तो ये सारा बेनिफिट आप लोगों को मिलता है Moto G51 5G में। तो इस हिसाब से Realme 8 5G phone एकदम बेकार फोन हो गया। नहीं भाई, मैं ऐसा नहीं बोलना चाहूंगा। तो दोस्तों आप लोग Realme 8 5G phone को भी खरीद सकते हो, लेकिन याद रखना इसमें एक ही दो 5G band ही देखने को मिलता है। यहाँ पे मैं स्पेक्स के बारे में बात करूँ तो दोनों ही फोन लगभग सिमिलर ही स्पेक्स के साथ आता है, तो कोई भी फोन आप लोग खरीद सकते हो, लेकिन G51 5G खरीदोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को बेनिफिट मिलने वाला है। तो दोस्तों फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दे, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। तब तक के लिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।